बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज की हमारी वीडियो है कि CSS में subject selection से पहले हमें कुछ important पॉइंट्स को जहन में रखना चाहिए। उसमें से तीन जो मोस्ट important पॉइंट्स हैं वो मैंने आपके सामने डिस्प्ले कर दिए हैं। पहला जो important पॉइंट है वो शॉर्ट कोर्स कंटेंट्स हैं। शॉर्ट कोर्स कंटेंट से मुराद के CSS में जो हमारे पास ऑप्शनल सब्जेक्ट्स होते हैं, optional subjects के हम कोर्स कंटेंट्स को जाके देखें, उसके बाद हम देखें कि इसमें ये जो सब्जेक्ट्स ऑफ़र हुए हैं इन सारे सब्जेक्ट्स में जिन सब्जेक्ट्स का कोर्स कंटेंट शॉर्ट है, जिनका सिलेबस कम है, तो हम वो सब्जेक्ट ऑप्ट करें। इससे पहले मैंने जो आपको वीडियो बताई उसमें subject selection की पूरी डिटेल मौजूद है और उसमें सब्जेक्ट्स भी डिस्प्ले हैं, तो वहाँ से जाके देख लीजिएगा। कोर्स जब कंटेंट्स हमारे पास शॉर्ट होंगे तो उससे हमें ये फ़ायदा होगा कि हम जो प्रिपरेशन है पेपर की वो आसानी से कोर्स कवर कर सकते हैं और तैयारी अच्छी हो सकती है। ज़ाहिर है शॉर्ट कोर्स होगा तो तैयारी भी उसकी अच्छी हो सकेगी। दूसरा जो मोस्ट important पॉइंट है वो है language priority. Language priority mean जो हमारे पास ब्लॉक नंबर सेवन होता है, मैं आपको डिस्प्ले कराती हूँ, ये है ब्लॉक नंबर सेवन। देखिए ब्लॉक नंबर सेवन में 45 से 55 तक सब्जेक्ट्स ऑफर हैं। इसमें से जो 50 से 55 है उसमें सिंधी, पंजाबी, सिंधी, पश्तो, बलोची, पर्शियन और अरबिक ये सब्जेक्ट्स ऑफर हैं। अब इनमें से जिसका जो बैकग्राउंड है यानी जिसकी जो लैंग्वेज है वो उस लैंग्वेज को मस्ट ऑप्ट करें। और अगर इसमें से कोई भी Punjabi speaking, Sindhi speaking, Pashto speaking, Balochi, Persian, Arabic ये लैंग्वेजेस नहीं आती अगर उनको, और वो तो फिर उनके लिए जो है ऊपर और भी सब्जेक्ट्स ऑफर हैं। मतलब वो ज़रूरी नहीं है कि इन्हीं में से उठाएं, उनके पास और भी चॉइस है। सिलेक्शन में जब आप लैंग्वेज को सिलेक्ट करते हैं, लैंग्वेज के सब्जेक्ट को, तो उससे ये होता है कि उसका कोर्स कंटेंट्स भी कम ही होता है। जैसे पश्तो हो गई, इसका कोर्स कंटेंट्स जाके देखें थोड़ा सा एक आध शायर के बारे में है, और इसी तरह बाकी सब्जेक्ट्स के कोर्स कंटेंट्स को गो थ्रू कर लें आप। इसमें ये भी important पॉइंट है कि जिस अगर आप लैंग्वेज का सब्जेक्ट सिलेक्ट करेंगे तो आपको पेपर भी उसी लैंग्वेज में लिखना होगा। यानी फॉर एग्जांपल आपने पश्तो सिलेक्ट कर ली तो पेपर पश्तो का पश्तो में ही लिखा आएगा और आपने उसका आंसर भी पश्तो में ही करना है, यानी उसी लैंग्वेज में करना है। लेकिन ये होता है कि अपनी लैंग्वेज जिसकी जो स्पीकिंग होती है, इंग्लिश स्पीकिंग, उर्दू स्पीकिंग है तो उर्दू के लिए ऊपर ऑप्शन है, लेकिन उर्दू में लिटरेचर आ जाता है, उसके लिए फिर मास्टर्स का होना ज़रूरी है। तो पंजाबी, सिंधी, पश्तो लैंग्वेजेस जिसकी जो होती है उसको समझ भी आसानी से आ जाती है और मुश्किल भी नहीं होता, तैयारी भी जल्दी हो जाती है और इनके कोर्स कंटेंट्स भी बहुत शॉर्ट होते हैं। तीसरे पॉइंट की तरफ चलते हैं हम। ये हमारा तीसरा पॉइंट है ओवरलैपिंग विद कंपलसरी सब्जेक्ट्स। इसका मतलब है कि हम वो वाले सब्जेक्ट सिलेक्ट करें जिनकी आपस में ओवरलैपिंग हो रही हो। यानी जैसे हमारे पास जो आ, कंपलसरी सब्जेक्ट्स थे, ग्रुप नंबर वन में जो कंपलसरी सब्जेक्ट हैं, जैसे इसमें देखें पाकिस्तान अफेयर्स और करंट अफेयर्स, अब इनसे ओवरलैप करने वाले जो सब्जेक्ट हैं हम वो उठा लेंगे तो जब हमारी कंपलसरी की तैयारी हो रही होगी तो साथ साथ हमारी ऑप्शनल के भी बहुत सारे टॉपिक्स, बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाते हैं। जैसे ब्लॉक नंबर टू में देखें अगर, तो ब्लॉक नंबर टू में हमारे पास पॉलिटिकल साइंस और इंटरनेशनल रिलेशंस आ जाते हैं। देखें इसमें थोड़ी थोड़ी ओवरलैपिंग इन सब्जेक्ट्स की हो रही होती है। इसी तरह बाकी सब्जेक्ट से भी गो थ्रू होके देखें कि जब उनके कोर्स कंटेंट्स होते हैं कि किस सब्जेक्ट का कौन सा टॉपिक ऑप्शनल से ओवरलैप कर रहा है या किस सब्जेक्ट का कौन सा टॉपिक हमारे कंपलसरी सब्जेक्ट से ओवरलैप कर रहा है, तो उस सब्जेक्ट को आप मस्ट ऑप्ट करें। जब आप उस सब्जेक्ट को ऑप्ट करेंगे तो आप एक सब्जेक्ट तैयार करेंगे तो साथ साथ दूसरे सब्जेक्ट के भी कुछ टॉपिक्स क्लियर होते जाएंगे, तो उससे ये होगा कि कम टाइम में आपकी बहुत अच्छी तैयारी हो जाएगी इंशाअल्लाह। आप बहुत कम टाइम में अपने पेपर के लिए अपेयर हो सकते हैं और अपने पेपर के लिए बहुत कम टाइम में अच्छी तैयारी कर सकते हैं। आई होप सो आपको आज की वीडियो की समझ आ गई होगी। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।